तो आज हमारा जारा है वेता हल कपल के सपले मिदा देखें। यह यह मवन्हेल इतना द्रग लिया हैो और यह गतोप बल क्रह लिया। और यह एक कप्लिया है बेसन और हम इसमें एक चमच के करीब इतनी सी प्यास वस फ्लेवर के लिए चाहिए यह हलका सा डाल लेते हैं और मैं यह अद्रक को पीस लेते हूँ या पीस लो आप जैसे आप चाहो यह ग्रेट कर सकते हो यह मैं प्रेवर के लिए इसमें डाल दूँगे यह आप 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 गया आप आप कर सकते हैं यह मैं अच्छी से नियुक्तिल पीस्रया है और मैंस को दूआ यह मैं अख कल देते हैं नलदेतने यह मागत आप स्लेवर के लिए करूँगे नक को हुआ यह मैं तूछ स्लेवर के लिए लिए वीछ में ह convictionरive अब मैं इसमें डालती ही ये एक चम्मच छोटी सी है नमक और ये डाल देती हूं एक चम्मच लाल में थोड़ा सा भन्या पाउडर और इसमें डालती हूं में थोड़ा सा किचन किंग तो गाइज ये देखिए ये मैंने किचन किंग डाल लिया है और अब मैं इनको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स कर लेती हूं ये लम्स निकाल देती हूं ये जो इसमें लम्स है लम्स में सारी अच्छी से गोल के निकाल देती हूं ये आप बहुत जल्दी बना सकते हो ये जट पर तैयार होता है इसमें जादा टैर में लगता हूं ये मैंने बेशन अच्छे से गोल दिया है थोड़ा और पतला कर लेती हूं इसमें और हमें थोड़ा थोड़ा कर पी पानी डालना है एक साथ नहीं डालना है इसमें आदा से गल्स करीब करीब पानी ड़व गया ये अब यह भूल ब्रेटी ह्योगिया, अब मैं यह ब्रेड लेते हूँ यह हमारे ब्राउन ब्रेड है आप नौर्मल ब्रेड भी यूदे हूँ ते लेती हूं तीन डूइट और मैंने को इसस कर देते हूं चार पुट्राओं में बाद देते हूं यह यह मने यह बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी नास्ता बनेगा तो गाइज यह हमारा इदार ओइल गरम हो चुका है और मैं अब इसको एक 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 पीस लिया और मैं इस गोल में डाल देती हूं इसको और मैं विसे इसमें डाल होगी हूं और मैं ऐसे ही में सारे पीसे ऐसे डालती जाते हूं यह मैं अब देती है और मैं अब देती है और मैं यह तो और मैं आलती है अब मैंने परशिकने तक और मैंने पल्ट दी है तो बहुत ज़्दी रेडी होता है अब मैंने थोड़ा ब्राउनों ने तक सिखने देती हूं यह हमारे ज़्यादा टैम ही लेते हूं थोड़ा सा और सेख लेती हूं मैंने फिर इनको निकाल लेते हूं आप चाहें रिफाइंड ओयल में फ्राइ कर सकते हो या तेल में फ्राइ कर सकते हो किसी पी ओयल में फ्राइब कर सकते हो आप इनको जिसमें भी जाओ गाइस तो यह हमने गया स्लो करियो यह देखो हमारे ब्राउन हो चुके है और मैं इनको निकाल लेते हूं आप टीसुपर निकाल सकते हो मैं नियूसपड निकालते हूं क्योंकि यह सारा ढूइल नियूसपड इंका सोक लेगा इंनमे जो भी और दाता हो वह सारा ऑल नियूसपड सोक लेता है इसलिए मैं नियूसपड लगा द Judith तो गाइज हम ऐसे ही और सारे ये टुकड़े इसमें बेड़के डाल जेते हैं सारे प्राइब करने के लिए ऐसे ही मैं सारे पीस डाल देखेंगे इसमें आप इसको अपने बच्चों की लंच में भी पैक कर सकते हो टिफिन में भी पैक कर सकते हो तो गाइज ये देखिए ये हमारे बागी के भी सिप गई हैं ये सारे और मेह इनको भी निकाल लेते हूं तो गाइज ये देखिए हमारा ये हलका फुलका टेस्टी नास्ता तयाद है और आप इसे एक वार ट्राय जरूर करें और आप इसे एक वार आप जरूर बनाएं ये बहुत ही जटपट से बनता ही है हमारा हलका फुलका बेट का टेस्टी नास्ता है और इसी बात पे आप हमें लाइक करें नई हो तो सब्सक लाइब करें और हमारी वीडियो को जरूर देखें तब तक अब हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए